हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे Ajmer जंक्शन से जोधपुर तक चलने वाली सभी ट्रेनों की जानकारी के बारे में। Ajmer जंक्शन से जोधपुर तक कुल चार ट्रेनें चलती हैं। यह चार ट्रेनें मेल एक्सप्रेस टाइप की ट्रेनें हैं। इन ट्रेनों में सबसे फास्ट चलने वाली train Corbett Park Link Express train है और इन ट्रेनों में स्लो चलने वाली train Indore Jodhpur express train है। अब हम बात करेंगे इन ट्रेनों के नाम, नंबर और टाइमिंग के बारे में। Number one, Mumbai central Bhagat Ki Kothi one trip special fare special train है। इस ट्रेन का number zero nine zero nine three है। यह ट्रेन हफ्ते में एक दिन चलती है। यह ट्रेन संडे को सुबह को पाँच बजे Ajmer जंक्शन से चलती है और चार घंटे तीस मिनट बाद चार हॉल्ट के साथ सुबह को नौ बजकर तीस मिनट पर भगत की कोठी पहुंचती है। यह train via Beawar, Marwar junction, Luni junction के रास्ते भगत की कोठी पहुंचती है। इस ट्रेन में आपको second AC, third AC, sleeper और जर्नल के कोच मिल जाते हैं। Number two, Corbett Park Link Express train है। इस ट्रेन का number two five zero one four है। यह ट्रेन डेली दोपहर को बारह बजकर पच्चीस मिनट पर Ajmer जंक्शन से चलती है और चार घंटे पंद्रह मिनट बाद पाँच हॉल्ट के साथ शाम को चार बजकर चालीस मिनट पर जोधपुर पहुंचती है। यह train via Beawar, Marwar junction, Bhagat Ki Kothi के रास्ते जोधपुर पहुंचती है। इस ट्रेन में आपको second AC, third AC, sleeper और जर्नल के कोच मिल जाते हैं। Number three, Ranikhet express train है। इस ट्रेन का number one five zero one four है। यह ट्रेन डेली दोपहर को बारह बजकर पच्चीस मिनट पर Ajmer जंक्शन से चलती है और चार घंटे पंद्रह मिनट बाद पाँच हॉल्ट के साथ शाम को चार बजकर चालीस मिनट पर जोधपुर पहुंचती है। यह train via Beawar, Marwar junction, Bhagat Ki Kothi के रास्ते जोधपुर पहुंचती है। इस ट्रेन में आपको first AC, second AC, third AC, sleeper और जर्नल के कोच मिल जाते हैं। Number four, Indore Jodhpur express train है। इस ट्रेन का number one four eight zero two है। यह ट्रेन डेली दोपहर को दो बजकर पाँच मिनट पर Ajmer जंक्शन से चलती है और पाँच घंटे पैंतीस मिनट बाद नौ हॉल्ट के साथ शाम को सात बजकर चालीस मिनट पर जोधपुर पहुंचती है। यह train via Beawar, Haripur, Marwar junction, Bhagat Ki Kothi के रास्ते जोधपुर पहुंचती है। इस ट्रेन में आपको थर्ड एसी, स्लीपर और जर्नल के कोच मिल जाते हैं। यह सारी ट्रेनें Ajmer जंक्शन से जोधपुर तक चलने वाली ट्रेनें हैं। आपको यह वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।